दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ऐसा कमाल का ट्रिक बताने वाले हैं। इस वीडियो के अंदर हम आपको एक ऐसा कमाल का जादू बताने वाले हैं। अगर आप अपने किसी भी एप्लीकेशन को अपने phone ke dialler में छुपाना चाहते हैं, जैसे आपका ये फ़ोन का dialler है, जब आप इसे ओपन करेंगे और यहाँ पर आप अपना जब कोड डालेंगे तो आपका एप्लीकेशन यहाँ पर निकल के आ जाएगा। तो आप कोड कैसे बनाएंगे और अपने phone ke dialler में किसी भी एप्लीकेशन को कैसे आप हाइड कर सकते हैं, कैसे आप छुपा सकते हैं, इस वीडियो के अंदर हम आपको यही स्टेप बाय स्टेप डिटेल्स में बताने वाले हैं, ताकि आप भी जान सकें कि आखिरकार phone ke dialler में किसी भी एप्लीकेशन को कैसे छुपाते हैं। जैसे अपने व्हाट्सएप को आप छुपाना चाहते हैं ताकि किसी को ना पता चले कि आप व्हाट्सएप पे यूज करते हैं, तो सबसे पहले आपको अपने फ़ोन का सेटिंग ओपन करना है। हमारे पास ओप्पो का फ़ोन है तो हम यहाँ पर सेटिंग को ओपन करेंगे। उसके बाद जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा fingerprint and face and passcode, आप इस पर क्लिक कर देंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग मिल जाती है प्राइवेसी पासवर्ड के नाम से, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर मिल जाता है आपको टर्न ऑन प्राइवेसी पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे ये आपका सेटिंग है, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना प्राइवेसी का पासवर्ड सेट कर लेना है, तो हम यहाँ पर अपना प्राइवेसी का पासवर्ड सेट कर लेते हैं। उसके बाद यूज करेंगे, उसके बाद वही पासवर्ड आप फिर से डाल देंगे, तो हम यहाँ पर अपना डाल देते हैं। उसके बाद आ जाएगा आपके पास एक सेट सिक्योरिटी क्वेश्चन, आप यहाँ पर अपना क्वेश्चन सेलेक्ट करेंगे और अपना उसका आंसर दे देंगे। तो हम यहाँ पर अपना एक आंसर दे देते हैं। उसके बाद सबसे ऊपर आप जब यहाँ पर देखेंगे तो आपको डन मिल जाएगा, आप डन के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जब आप डन के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपका प्राइवेसी पासवर्ड सेट हो जाएगा। अब किसी भी एप्लीकेशन को हाइड कैसे करेंगे अपने phone ke dialler पर, तो यहाँ पर मिल जाता है app lock, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर सारे एप्लीकेशन आपके इस तरीके से इनेबल रहेंगे। यहाँ पर आपको जो एप्लीकेशन छुपाना है उसे आपको यहाँ पर चूज कर लेना है। तो जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ पर अपना व्हाट्सअप और अपना गैलरी छुपाना चाहते हैं। अभी यहाँ पर आप देख लीजिए हमारा यहाँ पर ये है गैलरी और ये हमारा है व्हाट्सअप, और ये अभी यहाँ पर छुप जाएगा जैसा कि आपको अभी देखने को मिल जाएगा। तो हम यहाँ से बैक आएंगे और उसी जगह पे आ जाते हैं सेटिंग में, और आपको यहाँ पर अपने app lock पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने वही एप्लीकेशन सेलेक्ट कर लेना है, जैसे मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद नीचे मिल जाएगा इनेबल, आप इसे इनेबल कर देंगे। उसके बाद आपके सामने ये सेटिंग आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और जैसे आप यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपका फोटोज मिल जाएगा, यानी कि वही एप्लीकेशन मिल जाएगा। यहाँ पर आपको लॉक मिल जाएगा, तो अब आपको इस पर क्लिक कर देना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा हाइड होम स्क्रीन आइकन, यानी कि अपने होम स्क्रीन से इसे हाइड करना चाहते हैं तो इस सेटिंग को आप यहाँ से इनेबल करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके ये दो सेटिंग आ जाएंगे। यहाँ पर मिल जाता है डू नॉट डिस्प्ले नोटिफिकेशन। इसमें आपको बताया गया है कि अगर आप इस सेटिंग को यहाँ से इनेबल डिसेबल करते हैं, अगर आप इनेबल करते हैं तो इस एप्लीकेशन के अंदर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो वो भी आपको शो नहीं होगा। तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है।
इसी प्रकार आपको नीचे आना है और आपका जो व्हाट्सअप होगा उसमें भी आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको इसे इनेबल कर देना है। इतना काम करने के बाद अब यहाँ से आपको बैक आना है। अब आपको करना क्या है कि अपना एक कोड बना लेना है जहाँ से अपना ये एप्लीकेशन देख पाएंगे। तो यहाँ पर मिल जाता है आपको सेटिंग का एक आइकन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जब आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर मिल जाएगा आपको चेंज एक्सेस नंबर, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर आपको बता दिया जाता है एग्जाम्पल के तौर पर कि कुछ इस तरीके से अपना एक्सेस नंबर आप बना सकते हैं। तो हम यहाँ पर बना लेते हैं। सबसे पहले हैच लगाएंगे, उसके बाद जो भी आप डालना चाहते हैं चार अंक वो आप यहाँ पर डाल देंगे। या दोस्तों आप छः अंक डालना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पर डाल सकते हैं, सोलह अंक तक आप यहाँ पर डाल सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर डाल देते हैं एक दो तीन चार और उसके बाद पाँच छः और उसके बाद फिर से आपको हैच यहाँ पर लगा देना है। अपने हिसाब से जो आप डालना चाहते हैं वो डाल लेंगे और हैच लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको सबसे ऊपर मिल जाएगा आपको डन, आप इस पर डन पर क्लिक कर देंगे। जब आप डन पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर मिल जाएगा ओके, आप ओके कर देंगे। बस आप इतना काम कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से आपको इसे कट करना है, यानी कि यहाँ से बैक आ जाना है। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि आपका जो व्हाट्सअप और आपका जो गैलरी है वो यहाँ से हट चुका है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। अब आप अपने phone ke dialler से अपने हिडन ऐप्स कैसे देखेंगे, इसके लिए अपना dialler आपको ओपन कर लेना है। जब अपना आप dialler ओपन करेंगे यहाँ पर आप वही कोड डायल करेंगे जो आपने वहाँ पर बनाया हुआ है। तो जैसे मैंने बनाया था हैच, यानी कि हैच, उसके बाद एक दो तीन चार और पाँच और छः, उसके बाद फिर से आपको हैच लगा देना है। जैसे आप हैच लगा देंगे यहाँ पर आप देखेंगे कि आपके हिडन ऐप्स यहाँ पर आ चुके हैं। तो कुछ इस तरीके से आप अपने ओप्पो के फ़ोन में अपने phone ke dialler पर आप इस एप्लीकेशन को इस तरीके से आप छुपा सकते हैं, उन्हें आप हाइड कर सकते हैं। अगर आप इसे अनहाइड करना चाहते हैं तो फिर से अपने उसी सेटिंग पर आपको जाना होगा। तो जैसे हम यहाँ पर अपने उसी सेटिंग पर आ जाते हैं, यानी कि यहाँ पर आ जाएंगे अपने इसी सेटिंग पर। सेटिंग पर आने के बाद फिर से आपको app lock पर क्लिक करना है। जो भी आपका यहाँ पर ऐप हटाना चाहते हैं उस पर आप उसी पर क्लिक करेंगे। जैसे हम अपने गैलरी को अनहाइड करना चाहते हैं तो इस पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको इसे बंद कर देना है तो आपका गैलरी यहाँ से अनहाइड हो जाएगा और आपका यहाँ पर शो हो जाएगा। या आप बैक आएंगे तो यहाँ पर आपका शो हो जाएगा गैलरी। अगर अपना लॉक हटाना चाहते हैं तो लॉक भी आप इसी तरीके से हटा सकते हैं। app lock पर क्लिक करना है। जो भी आपका एप्लीकेशन लॉक है, जैसे हमारा ये है गैलरी, तो इस पर हम क्लिक करेंगे, यहाँ से आप इसे हटा देंगे तो आपका लॉक भी इस तरीके से हट जाएगा। तो कुछ इस प्रकार आप अपने phone ke dialler में किसी भी एप्लीकेशन को आप हाइड कर सकते हैं, उसे आप छुपा सकते हैं। मैं आशा करूंगा आज का वीडियो देखने के बाद आपको डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप पता चल गया होगा और वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE Karke Bell Icon On कर लेना, ताकि मैं जब भी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले और आप उस वीडियो को देख पाएँ सबसे पहले। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।